Hello friend, welcome to online study India. दोस्तों, आज इस वीडियो में सामान्य विज्ञान का इंपॉर्टेंट टॉपिक मानव के प्रमुख अनुवांशिक रोग जेनेटिक्स डिजीज के बारे में अध्ययन करेंगे। वीडियो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, आप इस वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए। वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करें। मानव के प्रमुख अनुवांशिक रोग जेनेटिक्स डिजीज। अनुवांशिक रोग जेनेटिक्स डिजीज क्या होता है? वे रोग जो पीढ़ी दर पीढ़ी अगली पीढ़ी तक पहुंच जाते हैं उसे क्या कहते हैं? अनुवांशिक रोग या जेनेटिक्स डिजीज कहते हैं। मानव शरीर में कई तरह के अनुवांशिक विकार पाए जाते हैं, इनमें से कई बहुत ही घातक होते हैं। ये विकार मुख्यतः उत्परिवर्तन द्वारा बने दोषपूर्ण जीन से होते हैं। किसके, किससे होते हैं? दोषपूर्ण जीन से होते हैं। अधिकतर अनुवांशिक बीमारियां लाइलाज होती है, परंतु कुछ का इलाज संभव है। अनुवांशिक रोग आज भी शोधकर्ताओं के लिए चुनौती बन गए हैं। यहाँ पर फर्स्ट है अवर्धानता या कलर ब्लाइंडनेस। ये है अनुवांशिक रोग जेनेटिक्स डिजीज। तो इसमें क्या होता है, इस रोग में या इस बीमारी को डाल्टोनिज्म भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? डाल्टोनिज्म भी कहा जाता है। इस रोग से ग्रसित व्यक्ति लाल और हरे, रेड एंड ग्रीन रंग में फर्क नहीं कर पाता है। इस रोग से मुख्यतः पुरुष प्रभावित होता है, पुरुष है इससे प्रभावित होता है, लेकिन क्योंकि स्त्रियां इसका वाहक का कार्य करती है। स्त्रियों में यह रोग तभी होता है जब उनके दोनों एक्स एक्स गुणसूत्र प्रभावित होते हैं। स्त्री के यदि एक एक्स गुणसूत्र प्रधानता के जीन हो तो वे इसे प्रभावित नहीं होगी, सिर्फ वाहक का कार्य करेगी, परंतु पुरुषों का सिर्फ एक्स गुणसूत्र इससे प्रभावित हो तो वह अवर्धांत होगी। यह है अवर्धानता कलर ब्लाइंडनेस रोग। नेक्स्ट है यहाँ पर हीमोफीलिया। हीमोफीलिया क्या होता है? इस रोग में स्त्री वाहक की भूमिका निभाती है हीमोफीलिया रोग जेनेटिक्स रोग में। और रक्त में कुछ प्रोटीन की कमी के कारण रक्त का थक्का नहीं बन पाता है, नहीं बनता है। इस रोग से ग्रसित व्यक्ति को हाथ कटने पर रक्त का थक्का नहीं बनता है और अधिक समय तक खून बहता रहता है और शीघ्र उपचार न मिलने पर अंत में रोगी की मृत्यु तक भी हो जाती है हीमोफीलिया रोग में। नेक्स्ट है टर्नर सिंड्रोम। ये क्या होता है? अर्धसूत्री विभाजन में अनियमितता के कारण यह रोग होता है। किसके कारण होता है? अर्धसूत्री विभाजन में अनियमितता के कारण यह रोग होता है, Turner syndrome genetics disease. Next है क्लाइनफेल्टर सिंड्रोम। ये क्या होता है? यह रोग भी अर्धसूत्री विभाजन में अनियमितता के कारण ही होता है। इसमें जाइगोट में गुणसूत्रों की संख्या सामान्य से अधिक यानी सैंतालीस हो जाती है। यानी गुणसूत्रों की संख्या पुरुषों कितनी होती है? मनुष्य में कुल गुणसूत्र संख्या होती है छियालीस। अगर जोड़ों की बात करें तो तेईस जोड़े गुणसूत्र होते हैं, कुल होता है छियालीस। इसमें क्या होता है? क्लाइनफेल्टर सिंड्रोम में क्या गुणसूत्रों की संख्या अधिक यानी एक अधिक हो जाती है, छियालीस से बढ़कर सैंतालीस हो जाती है। ऐसे जाइगोट से उत्पन्न पुरुषों में स्त्रियों वाले लक्षण उत्पन्न होने लगते हैं और इसमें पुरुषों का वृषण अल्प विकसित और स्तन स्त्रियों के समान विकसित हो जाती है। इससे पुरुष के नपुंसक होते हैं। किस प्रकार नपुंसक होते हैं?
नेक्स्ट यहाँ पर है पटाउ सिंड्रोम। ये क्या होता है? इस रोग में या रो, इस रोग में ऊपर का होठ बीच में से कट जाता है और तालू में दरार हो जाती है। इस रोग से प्रभावित व्यक्ति मंद बुद्धि और नेत्र रोगों से ग्रसित होता है। नेक्स्ट यहाँ पर है डाउन सिंड्रोम या मंगोलिज्म। ये क्या होता है? यह रोग भी अस्त्र विभाजन में अनियमितता के कारण ही होता है। अस्त्र विभाजन में ऑटोसोम का बंटवारा सही प्रकार यानी ऑटो गुणसूत्र का बंटवारा सही प्रकार से नहीं हो पाने के कारण बने जाइगोट में गुणसूत्रों की स्थिति असामान्य हो जाती है। इस तरह जाइगोट से निर्मित भ्रूण की कुछ समय बाद ही मृत्यु हो जाती है। यदि जीवित रह भी जाए तो मंदबुद्धि, टेढ़ी आंखें, मोती जीभ व अनियमित शारीरिक ढांचे वाला होगा। दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब करिए। जय हिंद, जय भारत।